तो दोस्तों, अभी मैं आपसे इस वीडियो में ToolEngineering Course के बारे में आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ। सबसे पहले मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि टूल इंजीनियरिंग का कोर्स आखिर क्या होता है, इसमें किस प्रकार के सब्जेक्ट्स आप पढ़ते हो, यह कोर्स कितने वर्ष का कोर्स होता है, इस कोर्स का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है और अंत में दोस्तों मैं आपसे जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि अगर आप टूल इंजीनियरिंग के कोर्स को पूरा कर लेते हो आपको किस प्रकार की जॉब मिल सकती है। तो यह सारी बातें आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो Educational Words Touch channel. तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपसे बीटेक ToolEngineering Course के बारे में आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। दोस्तों अगर आपने 12th की क्लास को पास कर लिया है और आपको ये जानना है कि 12th की क्लास को पास करने के बाद आखिर कौन-कौन से कोर्सेस होते हैं, तो मैंने उन वीडियोस का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं कि what is ToolEngineering Course, यानी कि ToolEngineering Course आखिर क्या होता है। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि यह कोर्स एक अंडर ग्रेजुएट कोर्स है और इस कोर्स को जो स्टूडेंट्स होते हैं वो 12th की क्लास को पास करने के बाद कर सकते हैं। यह कोर्स बीटेक के अंदर आता है और बीटेक की फुल फॉर्म होती है बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी और यह एक डिग्री कोर्स है। इस कोर्स को पूरा करने के बाद आपको बैचलर की डिग्री मिल जाती है। इस कोर्स को बहुत सारे गवर्नमेंट एंड प्राइवेट कॉलेजेस आज के टाइम में करवाते हैं। इस कोर्स में आपको knowledge of manufacturing and designing आपको मिल जाती है, जो कि इलेक्ट्रॉनिक और टेक्निकल टूल्स में आपको दी जाती है। तो टूल इंजीनियर किसी भी इंडस्ट्री में जा सकता है, वह मैन्युफैक्चरिंग की फील्ड में जा सकता है और जहां तक वह टेक्नोलॉजी की कंपनी में भी जा सकता है। अभी आपसे मैं कोर्स ड्यूरेशन के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि टूल इंजीनियरिंग का कोर्स आखिर कितने वर्ष का कोर्स होता है। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि टूल इंजीनियरिंग का कोर्स 4 वर्ष का कोर्स होता है और इस कोर्स को आप सेमेस्टर सिस्टम के बेस के ऊपर आप कर सकते हो। इस कोर्स में कुल 8 सेमेस्टर होते हैं और आप एक साल में 2 सेमेस्टर्स को पूरा कर लेते हो। अभी आपसे मैं जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि अगर आप बीटेक टूल इंजीनियरिंग का कोर्स पूरा कर लेते हो आपको किस प्रकार की जॉब मिल सकती है। तो दोस्तों आप डिजाइनर बन सकते हो, आप टूल फिटर बन सकते हो, इसके अलावा आप जिग क्रिएटर भी बन सकते हो। तो इस कोर्स में जॉब्स की काफ़ी सारी अपॉर्चुनिटीज हैं। तो जैसा अब आपकी पर्सनल स्किल और नॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको किस सेक्टर में जॉब मिल सकती है। अभी आपसे मैं सब्जेक्ट डिस्कस करने वाला हूं कि टूल इंजीनियरिंग के कोर्स में आपको किस प्रकार के सब्जेक्ट्स आपको पढ़ने के लिए मिल सकते हैं। तो इस कोर्स में आपको applied mathematics, applied physics, manufacturing processes, applied chemistry, engineering mechanics, environmental studies etcetera subjects आपको इस कोर्स में पढ़ने के लिए मिल सकते हैं। और भी इस कोर्स में काफ़ी सारे सब्जेक्ट्स होते हैं जो आपको इस कोर्स के दौरान करवाए जाते हैं। थ्योरी के साथ साथ आपको प्रैक्टिकल की नॉलेज भी इस कोर्स में आपको दी जाती है।
अभी आपसे मैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और एडमिशन प्रोसेस के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि आप इस कोर्स में किस प्रकार से एडमिशन ले सकते हो। तो दोस्तों, B tech tool engineering course में एडमिशन लेने के लिए सबसे पहले तो आपको 12th की क्लास को पास करना होगा। आपको 12th की क्लास साइंस के सब्जेक्टों के साथ पास करनी होगी। 12th की क्लास को पास करने के बाद आपको एंट्रेंस एग्जाम देना होगा। जब आपका एंट्रेंस एग्जाम क्लियर हो जाएगा आपको कॉलेज में एडमिशन मिल जाएगा। लेकिन अगर आपको एंट्रेंस एग्जाम नहीं देना फिर भी आप किसी प्राइवेट कॉलेज में डायरेक्ट एडमिशन ले सकते हो। तो जैसे सिर्फ कॉलेज के ऊपर ही डिपेंड होता है। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैंने आपसे ToolEngineering Course के बारे में आपसे मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया है। मुझे लगता है कि आपका जो डाउट होगा इस कोर्स के रिगार्डिंग वो क्लियर हो चुका होगा। लेकिन फिर भी अगर आपका कोई डाउट है तो आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में काफ़ी कोर्सेज के बारे में वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन्हें वहां जाकर भी देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों, अभी आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।